हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं डीसीएल के स्टॉक के बारे में। स्टॉक की करंट प्राइस की बात करेंगे तो 121.70 इसकी करंट प्राइस चल रही है और आज के दिन में स्टॉक लगभग 12% के भी ऊपर के लेवल पे कारोबार करता हुआ हमें दिखाई दे रहा है। ये जो आप चार्ट देख रहे हो, हमने इसको वन डे टाइम फ्रेम में सेट किया है। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो, हमने एक जोन ड्रॉ किया है जो कि ऑलमोस्ट 110 से लेके 113 तक का बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस जोन है, क्योंकि पहले भी स्टॉक इसी लेवल पे आने के बाद मल्टीपल टाइम इसी लेवल से हमें रिजेक्शंस भी देखने को मिल चुके थे। लेकिन फाइनली हमें आज के दिन में यहाँ पे ब्रेकआउट देखने को मिला है जो कि बहुत ही शानदार है। इसके चलते फर्दर स्टॉक में और भी अच्छी हमें तेजी ऊपर की ओर कंटिन्यू होते हुए दिखाई दे सकती है। अगर आप इसमें फ्रेश एंट्री का प्लान करना चाहते हैं तो यहाँ पे देखिए इस जोन के नीचे का आप एसएल रख के इसमें फ्रेश एंट्री का प्लान कर सकते हैं। इसके चलते फर्दर स्टॉक में और भी अच्छी तेजी हमें देखने को मिल जाएगी। अभी देखिए यहाँ पे आप देखिए एमएसीडी इंडिकेटर की भी बात करेंगे तो यहाँ पे ये मजबूती के सिग्नल हमें देता हुआ दिखाई दे रहा है। दोस्तों अभी तक आपने एंजल वन में डीमेट अकाउंट ओपन नहीं किया है तो लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है, उस लिंक का यूज करके आप फ्री में डीमेट अकाउंट भी ओपन कर सकते हैं। इसका आप चेक कर लेते हैं हम इसका लास्ट फोर ईयर का फाइनेंशियल ट्रेंड और एनालिस्ट हमें क्या सलाह देते हैं बाइंग की। 2019 से 2022 तक का लास्ट फोर ईयर का डेटा हमारे सामने शो कर रहा है। अगर हम कंपेयर करते हैं 22 को 21 के साथ तो यहाँ पे रेवेन्यू और प्रॉफिट में दोनों में काफी अच्छी ग्रोथ देखने को मिल रही है। लेकिन यहाँ पे दिक्कत वाली बात यह है कि यहाँ पे moderate numbers of red flag दिखाई दे रहे हैं जो कि नेगेटिव पॉइंट है। तो चलिए अब हम चेक कर लेते हैं इसका फोरकास्ट एनालिस्ट हमें क्या सलाह देते हैं बाइंग की। वन एनालिस्ट जो है हमें यहाँ पे 100% बाइंग की सलाह दे रहे हैं जो कि काफ़ी अच्छी सलाह हम उसको कंसिडर कर सकते हैं। अगर आप इसमें फ्रेश एंट्री का प्लान कर रहे हैं तो स्टॉप लॉस को याद रख के ही इसमें फ्रेश एंट्री का प्लान बनाए। तो चलिए अब हम चलते हैं एंजल वन ऐप में।
दोस्तों हम आ चुके हैं एंजल वन ऐप में। सिंपली यहाँ से वॉच लिस्ट में आना है। वॉच लिस्ट में आने के बाद सर्च बॉक्स में हमें स्टॉक का नाम सर्च करना है। जैसे हमें DCAL का सर्च करना है तो यहाँ पे हम सर्च करेंगे DCAL। जैसे हम स्टॉक का नाम यहाँ पे सर्च करेंगे, देखिए हमारे सामने दिखाई दे रहा है, उस पर हमें टैप करना है। टैप करने के बाद ये हमारे वॉच लिस्ट में ऐड हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पे हमने पहले से ही ऐड करके रख लिया। अगेन हम इस पर टैप करेंगे, कुछ इस तरह से इंटरफेस शो करेगा। यहाँ पे आप इसकी करंट प्राइस देख सकते हो, चार्ट देख सकते हो, स्टॉक की डिटेल्स भी आप यहीं पर देख सकते हो। हमने जस्ट ही चार्ट पे एनालिसिस किया है तो सिंपली यहाँ पे बाय पे टच करेंगे। बाय पे टच करने के बाद कुछ इस तरह से इंटरफेस शो करेगा। अगर आप स्टॉक को बाय करके होल्ड करना चाहते हैं तो आप डिलीवरी में करेंगे। अगर आप स्टॉक को same day by same day sell करना चाहते हैं तो आप इंट्रा डे में करेंगे। यहाँ पे देखिए हमें क्वांटिटी एंटर करनी है। मान लीजिए हमें इसकी 100 क्वांटिटी बाय करना है तो यहाँ पे हम 100 क्वांटिटी एंटर करेंगे। लिमिट और मार्केट का ऑप्शन यहाँ पे दिखाई दे रहा है। लिमिट यानी कि स्टॉक को आप अपनी मनपसंद प्राइस पे खरीद सकते हो, जैसे कि स्टॉक की प्राइस चल रही है 122.10। अगर आप इसको खरीदना चाहते हैं 120 पे तो यहाँ पे आप एंटर करेंगे। जब भी स्टॉक की प्राइस यहाँ पे आ जाएगी आपका ऑर्डर एग्जीक्यूट हो जाएगा। अब मार्केट रेट क्या होता है? मार्केट रेट यानी कि जो भी स्टॉक की करंट प्राइस चल रही होती है उसी पर डायरेक्टली आपका ऑर्डर एग्जीक्यूट हो जाता है। सिंपली यहाँ पे बाय पे टच करना है। बाय पे टच करने के बाद कंफर्म आ जाएगा। कंफर्म पे टच करने के बाद हमारा ऑर्डर जो है सक्सेसफुली एग्जीक्यूट हो जाएगा। सेम प्रोसेस रहेगी इंट्रा डे के लिए भी। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में सिर्फ इतना ही था। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करिए और ये जो वीडियो बनाई गई है सिर्फ और सिर्फ एजुकेशनल पर्पज़ के लिए बनाई गई है। जब भी आप कोई भी स्टॉक में एंट्री बनाए तो अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से कंसल्ट करके ही उसमें एंट्री बनाए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इस यूट्यूब चैनल के साथ, तब तक के लिए टेक केयर।